कल आप nifty bank nifty and finnifty को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हो, ट्रेड का लॉजिक क्या है, हम डिटेल में समझेंगे। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको हर एक चीज़ डिटेल में समझ आएगी। एंड पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एंड जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा Free Telegram Channel नहीं ज्वाइन करके रखा है तो आप सर्च कर सकते हो trading heist ऑफिशियल, आपको ये टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा जहाँ पर बाईस सौ से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। एंड इसको आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। लाइव मार्केट के दौरान कोई ट्रेड होता है या फिर सारे जो लेवल्स होते हैं जो भी मैं इस वीडियो के अंदर बताता हूँ वो सारे लेवल्स मॉर्निंग में यहाँ पर मैं पोस्ट कर देता हूँ, तो यहाँ से आपको मॉर्निंग में सारे लेवल्स मिल जाएंगे, ठीक है। एंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे bank nifty की। आज काफ़ी ज़बरदस्त मार्केट में गिरावट हमको देखने को मिली। ऑब्वियसली आज की जो विक्स अगर आप लोगों ने देखा होगा तो ऑलमोस्ट टेन परसेंट की विक्स में टेन परसेंट विक्स इंक्रीज हुआ। इसका मतलब काफ़ी ज़्यादा वॉलिटिलिटी भी मार्केट में बढ़ी है एंड मार्केट में काफ़ी अच्छी गिरावट भी देखने को मिली। कल का जो मार्केट था, जिस तरीके की कल की कैंडल थी उसके हिसाब से लग रहा था मार्केट जो आज या तो साइडवेज होगा या फिर कहीं ना कहीं ये स्लो स्टे ऊपर की तरफ जा सकता है। जिस टाइप की कल मार्केट ने कैंडल बनाई थी, एक हैमर कैंडल बनाई थी एंड ये काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है, उस सपोर्ट एरिया के आसपास मार्केट ने काफ़ी अच्छी ग्रीन कैंडल बनाई थी, ठीक है। एंड हमने सिंपल प्लान किया था, इसका ब्रेकआउट होगा तो वो स्लो एंड स्टेडी ऊपर की तरफ जा सकता है, तो हम बाइक के लिए यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। बट हुआ क्या, मार्केट में गैप अप हुआ, वहां से मतलब डायरेक्टली मॉर्निंग में तो साइडवेज था, फिर उसके बाद एक शानदार ट्रेंडिंग मूव मिला और काफ़ी अच्छी गिरावट मार्केट में आज हमको देखने को मिली और चौवालीस हज़ार तीन सौ के आसपास मार्केट ने आकर क्लोज किया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग लेवल पे देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो है सेलर्स फिर से यहाँ पर अग्रेसिव हो गए। पिछले कुछ दिनों से मार्केट थोड़ा सा साइडवेज रहने की कोशिश कर रहा था, थोड़ा सा होल्ड कर रहा था। अगर मार्केट को अगर फिर से गिरना है तो एक अच्छे लेवल पर मार्केट दिख रहा है यहाँ से, एंड यहाँ से अगर ये ब्रेकडाउन करता है तो फिर आपको डायरेक्टली फोर्टी फोर थाउजेंड का टारगेट आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो कल का दिन अगर मार्केट ट्रेंडिंग रहता है तो यहाँ से हम एक एक्सपेक्टेड टारगेट यहाँ से हम लेके चल सकते हैं फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास, ठीक है। तो कल का प्लान सिंपल रहने वाला है। अगर मार्केट जो आज का डे लो बनाया है और प्रीवियस ये जो कैंडल बनाई थी प्रीवियस कैंडल, इसका डे लो, ये दोनों ही थोड़े से इंपॉर्टेंट है। तो जो अग्रेसिव ट्रेडर होंगे वो ऑब्वियसली इस डे लो के ब्रेकडाउन पर ही सेल कर देंगे, ठीक है। क्योंकि अगर मार्केट को गिरना है तो वो वैसे भी गिरने ही वाला है, और नहीं गिरना है तो वो हो सकता है इसको ब्रेक करे और फिर भी ऊपर की तरफ चला जाए और आपका स्टॉप लॉस खा जाए, ठीक है। तो सिंपल चीज़ें हैं। अब हम इसको पंद्रह मिनट पर देख लेते हैं मार्केट किस तरीके से बिहेव कर रहा है। एंड यहाँ पर आज की कैंडल देख के काफ़ी ज़्यादा हमको एक सेलिंग कैंडल नजर आई है, काफ़ी ज़्यादा एक बड़ी कैंडल बनी है, तो डेफिनेटली एक सेलिंग प्रेशर हमको कल के दिन में देखने को मिल सकता है, ठीक है। नीचे में मैं टारगेट बता सक बता चुका हूँ, एक्सपेक्टेड टारगेट हमारा क्या हो सकता है, इंपॉर्टेंट टारगेट कौन सा है, ये चीज़ आपको समझ आ गई, ठीक है। फोर्टी फोर थाउजेंड ध्यान रखना इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ पर आपका एक मेजर टारगेट लेवल है, ठीक है। सिंपल आप प्लान कैसे कर सकते हो, हम सिंपल रखेंगे, इसको मैं हटा देता हूँ, इसकी अभी ज़रूरत नहीं है तो इस, इस लेवल को हटा देते हैं।
ऑलराइट, तो अभी हम सिंपल प्लान करने वाले दो चीज़ें। नीचे में देखोगे तो एक ट्रेंड लाइन भी हमको यहाँ पर ये दिख रही है, ब्लू कलर की ट्रेंड लाइन। एंड हम सिंपल प्लान करने वाले जो आज का डे लो मार्केट ने अगर बना, आज का जो डे लो मार्केट ने बनाया है ये अगर ब्रेक होता है तो हम सिंपली इसके नीचे सेल के लिए प्लान करेंगे, ठीक है। या फिर कुछ लोग कह सकते हैं कि सर ये प्रीवियस डे का लो अगर ब्रेक करता है तभी हम सेल करेंगे 200 का लेवल, तो आप 200 के लेवल के ब्रेकडाउन पर सेल कर सकते हो, मुझे कोई इश्यू नहीं। जो अग्रेसिव ट्रेडर है वो इसके ब्रेकडाउन पर, एंड जिनको थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना है वो इसके ब्रेकडाउन पर ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। सेलिंग साइड ज़्यादा हम प्लान करेंगे रेदर देन बाइंग साइड, क्योंकि अगर मार्केट अगर दोबारा ऊपर की तरफ जाएगा तो फिर वो साइडवेज हो जाएगा या फिर स्लो एंड स्टेडी ऊपर की तरफ जा सकता है। तो हम बाइंग साइड में ज़्यादा कुछ प्लान नहीं करेंगे। बाइंग साइड के अगर आपको ट्रेड मिल रहे हैं या तो कम से कम क्वांटिटी में ट्रेड करना या फिर ट्रेड को अवॉइड करना, ठीक है। तो अगर बाई के लिए भी आपको प्लान करना है चौवालीस हज़ार चार सौ के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो उसके बाद आप कहीं पर बाई के लिए प्लान कर सकते हो, वो भी क्वांटिटी कम होनी चाहिए क्योंकि हो सकता है मार्केट 500 को हिट करे फिर से गिर जाए, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। हमारा सेलिंग साइड थोड़ा सा ज़्यादा फोकस रहने वाला है स्पेशली कल के दिन के लिए, क्योंकि कल का दिन एक ट्रेंडिंग मार्केट आपको दे सकता है, ठीक है। एंड यहाँ से सिंपली इसके ब्रेकडाउन पर हम सेल के लिए प्लान करेंगे। टारगेट आपको लेके चलना है 44,000 के आसपास, बीच में 44,100 का एरिया है या फिर ये जो 200 का एरिया है, ये डेफिनेटली सपोर्ट की तरह काम करेंगे तो मार्केट थोड़ा होल्ड कर सकता है, पर बड़ा टारगेट आपका ये ही होना चाहिए, ठीक है। चलिए अभी हम बात कर लेते हैं इसके अलावा बाइंग साइड में ज़्यादा कुछ है नहीं, 44,400 या फोर, फोर हंड्रेड ट्वेंटी के ऊपर जब निकलने का स्टार्ट करेगा मार्केट तब आप बाई के लिए प्लान करोगे, लेकिन ज़्यादा बाई मत करना क्योंकि आपका लॉस स्टॉप लॉस जाने के चांस काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो आपको सेल नहीं करना। देखो एक चीज़ समझो, अगर मार्केट यहाँ का ही ओपन हो रहा है फिर ऊपर की तरफ जा रहा है ना, तो आपको सेल नहीं करना है, क्योंकि गिरावट किसके नीचे आएगी, इसके नीचे ही मार्केट गिरावट आने वाली। बाकी अगर यहाँ का ही रहता है, बीच में कहीं मार्केट रहता है तो वो साइडवेज मार्केट हो जाएगा, ठीक है। वो साइडवेज मार्केट हो जाएगा तो वहाँ पर आपको कुछ मिलने नहीं वाला है, ठीक है। इसीलिए मैं बाइंग के लिए थोड़ा सा आपको मना कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी नीचे मैं टारगेट आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगर ये चार सौ चौवालीस हज़ार का लेवल होल्ड नहीं करेगा फिर तो आपको 850 के आसपास का नेक्स्ट टारगेट आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। चलिए अभी हम बात कर लेते हैं finnifty के बारे में। सेम चीज़ इसमें भी देखोगे तो काफ़ी अच्छी गिरावट देखने को मिली, टॉप लेवल से काफ़ी शानदार गिरावट हुई है। एंड मार्केट ये देखोगे थोड़ा सा वॉलेटाइल आज का ज़्यादा रहा है। जैसे लास्ट डे की आप तेज़ी देखोगे तो बहुत फास्ट तेज़ी हुई, लेकिन गिरावट होने में मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा ऐसा जिग जैग मार्केट नीचे की तरफ आया। तो इस टाइप के मार्केट में क्या आपके स्टॉप लॉसेस बहुत जाते हैं, क्योंकि मार्केट थोड़ा ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा ऊपर नीचे, तो आपको परेशान बहुत ज़्यादा करता है, आपको डायरेक्टली प्रॉफिट नहीं देता। इस टाइप का जब मार्केट नीचे इस तरीके से जब आता है, ठीक है, क्योंकि जनरली मार्केट इस तरीके से नहीं गिरता है। मार्केट को अगर गिरना है तो वो इस तरीके से कंटिन्यूसली गिरता जाता है। इस, इस मार्केट में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिलता है, लेकिन इस टाइप के मार्केट में अगर आप ट्रेड करोगे तो आपका बार बार स्टॉप लॉस जाएगा या फिर आपको बहुत ज़्यादा साइकोलॉजी इशू आते हैं इस टाइप के मार्केट में, ठीक है। अभी आपको ट्रेड कैसे करना है, सिंपली कल के दिन में आप किस तरीके से आप प्लान कर सकते हो वो हम देख लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा आपको अगर मान लीजिए मार्केट कौन से लेवल के बीच में ओपन हो रहा है पहले वो देख लेना, ठीक है। मार्केट अगर इन दो लेवल के बीच में ओपन होता है, यानी कि उन्नीस हज़ार सात सौ।
615 से लगाकर लगभग 650 या 60 की रेंज ये जो आपको दिख रही है, इन दो लेवल के बीच में ओपन होता है। एंड उसके बाद अगर डे का लो ब्रेक कर रहा है यहाँ का से, यानी कि यहाँ का ही मार्केट ओपन होता है क्लोजिंग प्राइस के आसपास, और यहीं से अगर डे का लो ब्रेक कर रहा है तो 60 या पचास के नीचे हम सिंपली इसके नीचे हम सेल के लिए प्लान कर सकते हैं। नीचे में फिर टारगेट आपको क्या लेके चलना है, 600 का टारगेट लेके चलना है। एंड फिर 600 का लेवल ही डिसाइड करेगा कि यहाँ से दोबारा मार्केट बाउंस करेगा या फिर ये गिरावट कंटिन्यू करेगा। अगर गिरावट कंटिन्यू करेगा तो फिर 550 के आसपास का नेक्स्ट टारगेट आपका सेलिंग साइड में हो सकता है, ठीक है। एंड इसके अलावा अगर मैं बात करूँ बाइंग साइड में, अगर सिंपली बात करें, अगर मार्केट इन लेवल के बीच में ओपन होता है देन उसके बाद अगर इसको ब्रेक कर रहा है तो सिंपली 715 का लेवल ये ब्रेक करता है, तो इसके ब्रेकआउट पर हम बाइक के लिए प्लान करेंगे। ऊपर में आपका टारगेट रहेगा 750 के आसपास, 50 से 55 का टारगेट रहेगा और ये लेवल फिर ये रेजिस्टेंस आ जाएगा लगभग 80 के आसपास। एंड फिर मेजरली टारगेट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस 800 का लेवल है, ठीक है। तो ये एक टारगेट हो सकता है इस तरीके से, ठीक है। आई होप कि क्लियर है किस तरीके से finnifty को ट्रेड करना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, बट कहाँ पर ओपन हो रहा है और कौन के कौन से लेवल के बीच में ओपन हो रहा है उसके बाद ही आपको ये ट्रेड करना है, ठीक है। अभी हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट है nifty के बारे में। nifty काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहा है आज का मार्केट। आप देखोगे सबसे पहले एक बार डेली टाइम फ्रेम पर थोड़ा सा हम इसको समझ लेते हैं कि मार्केट क्या कर रहा है, ठीक है। आज की अगर आप कैंडल देखोगे अनएक्सपेक्टेड कैंडल थी, हमने सोचा नहीं था कि इतनी ज़्यादा गिरावट आ जाएगी, क्योंकि कल मार्केट जो है काफ़ी अच्छा बाउंस किया था एंड काफ़ी अच्छा यहाँ से एक रिकवर करने की मार्केट कोशिश कर रहा था। जो कल की कैंडल थी एक, क्योंकि सपोर्ट एरिया दिख रहा है हमको और वहाँ पर मार्केट ने ग्रीन कैंडल बनाई थी, तो चांसेस आर वेरी हाई कि यहाँ से एक ऊपर की तरफ ब्रेकआउट लेने की मार्केट आज कोशिश कर सकता था। लेकिन हुआ क्या, मार्केट में देखोगे मार्केट गैप अप हुआ, उसके बाद सडनली फॉल करने लग गया। आज मार्केट में कोई न्यूज़ थी क्या थी मुझे नहीं पता, मे भी हो सकता है ना कोई ना कोई न्यूज़ होगी, इसकी वजह से मार्केट में इतनी शार्प गिरावट हमको देखने को मिली। बाकी प्रीवियस डे काफ़ी अच्छा मार्केट होल्ड किया था और अच्छे लेवल पर क्लोज किया था, तो उसके हिसाब से हम प्लान कर रहे थे कि ब्रेकआउट पर हम बाई के लिए प्लान करेंगे, सेलिंग के लिए थोड़ा सा अवॉइड हम करेंगे, ठीक है। बट हुआ क्या मार्केट में जैसे हमारा जो लेवल था, जो लेवल्स मैंने आपको बता बता कर गया था उसके हिसाब से आप लोगों ने अगर ट्रेड किया हुआ तो काफ़ी अच्छा डेफिनेटली आप लोगों को प्रॉफिट बना होगा। चलिए इसको सेम चीज़ को हम पंद्रह मिनट में देख लेते हैं। एक बार डेली टाइम फ्रेम पर थोड़ा सा बता देता हूँ आपको कि देखो यहाँ से मार्केट में एक काफ़ी अच्छी ब्रेकडाउन कैंडल हमको देखने को मिली। तीन चार दिन से मार्केट ने एक लेवल पर होल्ड किया और उसके बाद आज अनएक्सपेक्टेड गिरावट हुई और काफ़ी अच्छा ब्रेकडाउन ये हमको देखने को मिल रहा है। तो अगर मान लीजिए कि ये जो भी गिरावट हुई है, अगर ये जेन्युइन गिरावट है, ये ब्रेकडाउन अगर जेन्युइन है तो कल ये इसको कंटिन्यू कर सकता है। तो सिंपली अगर कल अगर डे का लो ये ब्रेक कर रहा है, जो भी मार्केट ने लो लगाया है उन्नीस हज़ार पाँच सौ के आसपास क्लोज किया है, तो ये 500 का लेवल जो भी मार्केट देख रहे हो, ये ये अगर डे का लो अगर ब्रेक करके कंटिन्यू करेगा तो एक शानदार गिरावट फिर से एक दिन और हमको देखने को मिल सकती है। डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट की आपको और गिरावट इसमें आ सकती है, ठीक है। तो हम कल एक अच्छा ऑप्शन रहेगा सेलर के लिए, एक सेलर के पास अच्छी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है मार्केट को नीचे लाने के लिए, क्योंकि आज जिस तरीके से गिरावट हुई तो काफ़ी अच्छी एक कैंडल हमको बनती हुई कल भी नजर आ सकती है। बट एक चीज़ समझो, अगर बाई चांस मार्केट यहाँ का ही गैप अप ओपन हो जाता है 600 के ऊपर, ठीक है, अगर मान लीजिए कि 600 के ऊपर मार्केट अगर ओपन हो रहा है तो फिर क्या हो सकता है, आप खुद सोचो कि जितने लोग यहाँ पर सेल करके गए होंगे उन सब का ऑलमोस्ट स्टॉप लॉस चला जाएगा, उनको ऑलरेडी उनकी पोजीशन लॉस में चली जाएगी। तो फिर क्या हो सकता है, मार्केट या तो साइडवेज क्लोज हो सकता है या फिर एक इनसाइड कैंडल, बीच में ही कहीं इनसाइड कैंडल छोटी सी इस टाइप की कैंडल ये बना सकता है, ठीक है। तो हमको क्या है, बीच में ज़्यादा कोई ट्रेड नहीं करना है। अगर गिरना है तो मार्केट अगर साइडवेज या थोड़ा सा गैप डाउन होगा तो आपको शार्प सेलिंग में एक काफ़ी अच्छा ट्रेड आपको मिल सकता है, ठीक है। तो हमको सेलिंग साइड ज़्यादा ध्यान रखना है और बाइंग साइड में थोड़ा सा आपको ट्रेड कम करना है या फिर अवॉइड करना है, ठीक है। चलिए अभी हम 15 मिनट पे सेम चीज़ को समझ लेते हैं कि मार्केट 15 मिनट पे किस तरीके से बिहेव कर रहा है, किस तरीके का पैटर्न बन रहा है और आप किस तरीके से प्लान कर सकते हो। यहाँ पर देखो कुछ चीज़ें नोटिस करने वाली है कि मार्केट जब भी एक ब्रेकडाउन देता है उसके बाद शार्प रिकवरी अभी हमको कंटिन्यूसली कुछ दिनों से देखने को मिल रही है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ कि इस लेवल से मार्केट ने ये ब्रेकडाउन किया और ब्रेकडाउन करने के बाद काफ़ी अच्छी गिरावट हुई, लेकिन एक शार्प रिकवरी हुई। सेम चीज़ यहाँ पर देखोगे इस तरीके से यहाँ पर एक ब्रेकडाउन दिया और शार्प रिकवरी हमको यहाँ पर देखने को मिली। दोबारा देखोगे यहाँ पर हमको ये ब्रेकडाउन देखने को मिला और एक शार्प रिकवरी हमको देखने को मिली। तो ये मार्केट के बिहेवियर, आप इन चीज़ों को नोटिस करना, इन चीज़ों को नोटिस करना पड़ेगा आपको कि मार्केट कैसे बिहेव करता है। तो आप इन मार्केट का बिहेवियर देख रहे हो, जब भी एक नया लो लगाता है उसके बाद तुरंत रिकवरी देता है। और आज भी अगर आप देखोगे तो सेम ये ब्रेकडाउन दिया और end of the day last candle देखोगे एक शार्प रिकवरी वाली कैंडल है। तो अगर मान लीजिए कि कल भी इसी तरीके का पैटर्न बनाता है तो कल हो सकता है ये मॉर्निंग से ही ये कंटिन्यू ऊपर की तरफ कर जाए, ठीक है, ऊपर की तरफ एक शार्प रिकवरी दे दे, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको थोड़ा सा नोटिस करना है और मार्केट को समझना है कि मार्केट किस तरीके से बिहेव करता है और आप किस तरीके से उसमें प्लान कर सकते हो चीज़ों को, ठीक है। अभी हम देखें कल आप ट्रेड कैसे कर सकते हो वो हमको समझ आए। देखो बाइंग साइड में सिंपल सी चीज़ें, अगर मान लीजिए मार्केट को ऊपर जाना है और जिस तरीके का अभी मैंने आपको पैटर्न एक्सप्लेन किया मार्केट कैसे बिहेव कर रहा है अभी के टाइम पे शार्प रिकवरी, तो अगर मान लीजिए ऊपर जाना है तो मार्केट शार्प रिकवरी देगा, ठीक है। स्लो एंड स्टडी धीरे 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 नहीं जाएगा। अगर वो धीरे धीरे जा रहा है तो आपको समझ लेना है कि ये ट्रेड आपका स्टॉप लॉस खाने वाला है या फिर फेल होने वाला है। तो अगर आपको बाइंग साइड में अगर आपको ट्रेड मिलता है तो बहुत ज़्यादा ट्रेड नहीं लेने, एक ट्रेड लेना, अगर स्टॉप लॉस जाए तो वेल एंड गुड, उसके बाद कुछ करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर मान लीजिए कि इसी तरीके की रिकवरी हुई तो आपको आपको शार्प एक काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको इस तरीके से मिल सकता है और आपका स्टॉप लॉस नहीं जाएगा, क्योंकि अगर मार्केट को इस तरीके से ऊपर जाना है तो आपको बार बार बाइंग लेवल पर आएगा नहीं मार्केट और एक शार्प रिकवरी दे देगा। I hope कि ये पॉइंट आपको समझ में आया हो, मैं क्या चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अभी हम जिस तरीके से हमने डेली टाइम फ्रेम पर बात करी कि मार्केट में एक बहुत बड़ी रेड कैंडल बनी है तो सेलर्स के पास एक अपॉर्चुनिटी यहाँ से और नीचे की तरफ लेके आए, ठीक है। तो सेलर्स क्या कोशिश करेंगे, या तो मार्केट साइडवेज हो या गैप डाउन ओपन हो, तो सेलर्स को एक पोजीशन होल्ड रखने के लिए मार्केट में कॉन्फिडेंस उनके पास रहेगा, ठीक है। तो हम सिंपली प्लान करेंगे कि अगर मार्केट यहाँ का ही ओपन होता है साइडवेज और इन दो लेवल्स के बीच में अगर ओपन हो रहा है 19,500 के आसपास या 540-50 की इस रेंज में ओपन हो रहा है, तो उसके बाद अगर सिंपली अगर डे का लो ये ब्रेक करता है तो हम इसके ब्रेकडाउन पर ट्रेड करेंगे, ठीक है। इसके ब्रेकडाउन पर सेल कर सकते हैं। पहला टारगेट आएगा 450 एंड मेजर टारगेट आपको 400 का लेके चलना है, एटलीस्ट 100 पॉइंट का हम टारगेट लेके चल सकते हैं, काफ़ी अच्छी गिरावट इसमें आ सकती है, ठीक है। बाकी अगर रिकवरी करनी है तो सिंपल सी चीज़ें, मार्केट डे का लो ब्रेक नहीं करेगा। यहाँ कहीं ओपन होने के बाद अगर तुरंत ही ये ऊपर की तरफ निकलता है तो हम एक ट्रेड प्लान करेंगे, ज़्यादा ट्रेड प्लान नहीं करेंगे। इसके लगभग 19,550 का लेवल अगर ब्रेक करता है तो इसके ब्रेकआउट पर हम बाइक के लिए प्लान कर सकते हैं। फिर उसमें हो सकता है ये थोड़ा बहुत यहाँ जाए फिर नीचे गिर जाए या फिर इसी की तरफ कंटिन्यू कर जाए। अगर कंटिन्यू कर गया तो आपको काफ़ी अच्छा ट्रेड ऊपर की तरफ ये मार्केट में आपका प्रॉफिट बन सकता है, ठीक है। I hope ये पूरी चीज़ें आपको समझ में आई होगी, मैंने किस तरीके से क्या चीज़ समझाने की कोशिश करी। बाकी सारे लेवल्स आपको दिख रहे हैं कि कौन से लेवल पर आपको क्या करना है, ठीक है। चलिए, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay bye.